बच्चों, पिछले कक्षा में आपने एक चर या दो चरों के रैखिक समीकरणों को बनाना सीखा कथन की सहायता से और उसको हल करना भी सीखा है। इस अध्याय में हम कथनों से रैखिक असमिका बनाना सीखेंगे तथा एक चर और दो चर के रैखिक असमिकाओं का हल अलग-अलग विधियों के द्वारा देखेंगे। एक चर वाले रैखिक असमिका को हम संख्या रेखा का उपयोग करके हल करेंगे और दो चरों वाले रैखिक समीकरणों को हल करने के लिए हम आलेखी विधि का उपयोग करेंगे, जिसमें हम दिए गए असमिका के संगत समीकरण बनाएंगे और उसको ग्राफ में प्लॉट करने के बाद उसमें जो उभयनिष्ठ क्षेत्र प्राप्त होगा वह दिए गए असमिका का हल होगा। यह कैसे होता है यह देखेंगे।
चरों में एक ऐसा एक घातीय संबंध जो चिन्हों less than, greater than, less than और इक्वल टू या फिर ग्रेटर देन और इक्वल टू से संबंध हो, रैखिक असमिका कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर a x plus b is less than zero, माना कि यह असमिका एक है। A x plus b greater than zero, माना यह असमिका दो है। तो असमिका एक और दो यह एक चर के रैखिक असमिकाएं हैं। इसी प्रकार a x plus b y plus c is less than zero, माना यह असमिका तीन है और a x plus b y plus c is greater than zero, माना यह असमिका चार है। तो असमिका तीन और चार यह दो चरों के रैखिक असमिकाएं हैं। असमिका को हल करने पर चर राशि का मान हमें अंतराल के रूप में मिलेगा। समुच्चय सिद्धांत पर अंतराल आर के उपसमुच्चय के रूप में ऐसा आपने जो पढ़ा है यह वही अवधारणा है। आइए देखते हैं अंतराल के बारे में। अंतराल की परिभाषा। वास्तविक संख्याओं के ऐसे समुच्चय को जो दो विशिष्ट संख्याओं के मध्य स्थित हो अंतराल कहलाते हैं। अंतराल मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। पहला है विवृत अंतराल या ओपन इंटरवल। यदि चर x का मान दो निश्चित संख्याओं a और b के मध्य हो तो x इस प्रकार है कि a is less than x is less than b, तो इसको हम विवृत अंतराल कहते हैं। इसे ओपन इंटरवल a b या फिर इस चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। दूसरा अंतराल है अर्धविवृत अंतराल या सेमी ओपन इंटरवल। एक समुच्चय x इस प्रकार है कि a is less than और equal to x is less than b, इसे अर्धविवृत अंतराल कहते हैं। इसमें a शामिल होता है, b नहीं। इसे इस चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। इसी प्रकार समुच्चय x इस प्रकार है कि a is less than x is less than और इक्वल टू b, इसे भी अर्धविवृत अंतराल कहते हैं। इसमें b शामिल होता है, a नहीं। इसे इस चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। तीसरा अंतराल है संवृत्त अंतराल या क्लोज्ड इंटरवल। एक समुच्चय x इस प्रकार है कि a is less than or equal to x is less than or equal to b को जिसमें a और b दोनों शामिल होते हैं, संवृत्त अंतराल कहते हैं। इसे क्लोज्ड इंटरवल ए बी से प्रदर्शित करते हैं। अब आगे देखते हैं कि एक चर वाले असमिकाओं का हल किस प्रकार किया जाता है। एक चर x वाला रैखिक असमिकाएँ ax plus b is greater than zero, ax plus b greater than or equal to zero, ax plus b less than zero और ax plus b less than or equal to zero के रूप में होते हैं। एक चर वाले रैखिक असमिकाओं को हल करने के लिए चर को बाएँ पक्ष में और अचर को दाएँ पक्ष में रखते हैं। असमिका को चर के गुणांक से भाग देते हैं और जो मान हमें प्राप्त होता है वह उसका हल होता है। एक चर में रैखिक असमिका निकाय, तो दो और दो से अधिक एक चर में रैखिक असमिका एक चर में रैखिक असमिका निकाय बनाते हैं। अर्थात यदि आपको दो रैखिक असमिकाएँ दी गई हो तो ये दोनों मिलकर के रैखिक असमिका का निकाय बनाते हैं। असमिका निकाय का हल ज्ञात करने के लिए हम दिए गए असमिकाओं का हल समुच्चय अलग-अलग ज्ञात करते हैं। इसके पश्चात इनका उभयनिष्ठ हल समुच्चय ज्ञात करते हैं। उभयनिष्ठ हल समुच्चय ही असमिका निकाय का हल होगा। असमिका का हल, सॉल्यूशन ऑफ एन इनइक्वेशन। किसी असमिका का हल चर राशि का वह मान है जो कथन को सत्य बनाता है। उदाहरण के तौर पर 2x minus four is less than or equal to zero। तो इस असमिका के लेफ्ट साइड पर यदि हम x equal to one रखते हैं तो हमें मिलता है two into one minus four equal to two minus four equal to minus two. तो ये जो माइनस टू है यह less than or equal to zero है, जो कि असमिका एक को सत्य बतलाता है। इस प्रकार x equal to one असमिका का एक हल है। इसी प्रकार असमिका के और भी हल प्राप्त होंगे। हल समुच्चय या सॉल्यूशन सेट, दिए गए असमिका का सभी संभव हलों का समुच्चय हल समुच्चय कहलाता है। आगे हम देखेंगे कि असमिका का हल समुच्चय कैसे ज्ञात करते हैं। एक चर वाले रैखिक असमिका को हल करने के नियम मुख्यतः चार नियम हैं। इन नियमों का उपयोग करके हम किसी भी रैखिक असमिका को हल कर सकते हैं। तो इसमें पहला नियम है, समान संख्या को असमिका के दोनों ओर जोड़ा या घटाया जा सकता है चिन्ह में परिवर्तन किए बिना। अर्थात यदि आप असमिका के दोनों ओर किसी समान संख्या को जोड़ते या घटाते हैं तो उसके चिन्ह में परिवर्तन नहीं होता। उदाहरण के तौर पर 5x minus three is less than three x plus one. यदि असमिका के दोनों ओर तीन से जोड़ दिया जाए या तीन जोड़ दिया जाए तो असमिका का चिन्ह परिवर्तन नहीं होगा। तो इसे हम लिख सकते हैं 5x minus three plus three is less than three x plus one plus three. Solve करने पर हमें मिलेगा 5x is less than three x plus four. इसका दूसरा नियम है, असमिका के दोनों ओर समान धनात्मक वास्तविक संख्या से गुणा या भाग किया जा सकता है चिन्ह में परिवर्तन किए बिना। अर्थात असमिका के दोनों ओर एक निश्चित धनात्मक संख्या से आप गुणा और भाग करेंगे तो इसके चिन्ह में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। उदाहरण के तौर पर तीसरा नियम है, वहीं यदि असमिका के दोनों ओर ऋणात्मक वास्तविक संख्या से गुणा या भाग किया जाए तो असमिका के चिन्ह में परिवर्तन हो जाता है। अर्थात यदि किसी असमिका के दोनों ओर आप समान ऋणात्मक वास्तविक संख्या से गुणा करेंगे तो चिन्ह में परिवर्तन हो जाएगा। यदि वो लेस देन साइन है तो वह ग्रेटर देन साइन में कन्वर्ट हो जाएगा और यदि वो ग्रेटर देन साइन है तो वह लेस देन साइन में परिवर्तित हो जाएगा। इसका चौथा नियम है, किसी संख्या को उभयनिष्ठ निकालकर दूसरे पक्ष में पक्षांतर किया जा सकता है बिना चिन्ह में परिवर्तन किए। अर्थात आप लेफ्ट साइड में या राइट हैंड साइड में किसी संख्या को उभयनिष्ठ निकालकर यदि दूसरे ओर पक्षांतर कर दें तो असमिका के चिन्ह में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा।
असमिकाओं को हल कीजिए। इसमें पहला प्रश्न है two x minus four is less than or equal to zero, इसे हमें हल करना है। तो इसे हल करने के पहले हमें लिखना होगा कि जो चीज़ें दी गई है, दिया है two x minus four is less than or equal to zero. इसे सामान्यतः दो तरीके से हल कर सकते हैं, या तो संख्याओं को जोड़ेंगे या घटाएंगे या फिर पक्षांतर करके हल करेंगे। तो ये two x minus four is less than or equal to zero है, तो यदि आप दोनों पक्षों पर फोर ऐड कर दें तो आपको मिल जाएगा, ये माइनस फोर और प्लस फोर कैंसिल हो जाएगा, two x is less than or equal to four. अब दोनों पक्षों पर आप दो से भाग दे दीजिए तो two x upon two is less than or equal to four upon two, और सॉल्व करने पर आपको मिलेगा x is less than or equal to two. तो ये आपको सॉल्यूशन मिल चुका है, जहाँ पर हमने संख्या को जोड़ा ताकि चर राशि से युक्त पद एक तरफ और अचर राशि वाला पद दूसरे तरफ आ जाए।
अब इसी प्रश्न को हम हल करेंगे पक्षांतर करके। तो 2x ये माइनस फोर है, इधर जा करके ये प्लस फोर में परिवर्तित हो जाएगा और चिन्ह उसी तरीके से बना रहेगा। अब देखिए कि ये 2x is less than or equal to four है, तो आप लिखेंगे x is less than or equal to four upon two और आपको सॉल्व करने पर मिलेगा x is less than or equal to two. तो ये आप संख्याओं को जोड़कर या घटाकर बनाइए या फिर सीधे पक्षांतर करके हल कीजिए, आपको हल वही मिलेगा। तो x is less than or equal to two, कोई भी वास्तविक संख्या जो दो से छोटा या बराबर हो इस असमिका का हल होगा। तो इसे हम रेखा चित्र के द्वारा इस तरीके से प्रदर्शित कर सकते हैं। माना लेफ्ट साइड में माइनस इन्फिनिटी है और राइट हैंड साइड पर प्लस इन्फिनिटी है। तो ये बिंदु है दो और दो से छोटा या बराबर, तो दो से लेफ्ट साइड की ओर जो पॉइंट्स हैं या सारे बिंदु हैं वह इस असमिका का हल होगा। तो इस प्रकार जो अभिष्ट हल है हमें जो चाहिए उसे आप हल समुच्चय भी कहते हैं। तो अभिष्ट हल समुच्चय x belongs to open interval minus infinity और क्लोज्ड इंटरवल प्लस टू होगा। दूसरा प्रश्न है four x minus twelve is greater than or equal to zero. तो इसे हम हल करते हैं। Four x minus twelve is greater than or equal to zero. तो पूर्व में जैसा हमने हल किया था उस तरीके से हल कर सकते हैं। अभी हम सीधे पक्षांतर करके इसका उपयोग करेंगे। तो four x is greater than or equal to twelve, ये जो माइनस ट्वेल्व है उधर जा करके प्लस ट्वेल्व हो जाएगा। अब चर राशि को एक तरफ और अचर राशि को एक तरफ, तो यहाँ पर जो चार है इसे हम पक्षांतर करके राइट साइड पर ले जाएंगे तो मिल जाएगा x is greater than or equal to twelve upon four और सॉल्व करने पर मिलेगा x is greater than or equal to three. तो x का ऐसा मान जो तीन के बराबर और तीन से बड़ा हो, जो तीन के बराबर या तीन से बड़ा हो, तो यदि इसे हम ग्राफ में प्रदर्शित करें, तो इसे हम यदि संख्या रेखा पर प्रदर्शित करें तो वो कुछ इस तरीके से बनेगा। तो इस तरीके से आप इसका हल समुच्चय है वो लिख सकते हैं। X belongs to closed interval three और ओपन साइड है इन्फिनिटी, या फिर आप इसे कह सकते हैं सेमी ओपन इंटरवल है ये, और यही इस असमिका का हल है। अगला प्रश्न, three x minus two upon five is less than or equal to four x minus three upon two.
तो इसे हल करते हैं। Three x minus two upon five is less than or equal to four x minus three upon two. पहले तिर्यक गुणा करेंगे और फिर सरल करेंगे। चूंकि हमें चर राशि को एक तरफ और अचर राशि को एक तरफ पक्षांतर करना है, तो इसलिए पहले हम तिर्यक गुणा करेंगे। तिर्यक गुणा करने पर दो गुना two into three x minus two and less than or equal to five into four x minus three. सरल करते हैं तो इसको जब गुणा करेंगे तो मिल जाएगा six x minus four is less than or equal to twenty x minus fifteen. अब चर राशि को एक तरफ और अचर राशि को एक तरफ, तो ये जो माइनस फिफ्टीन है इसे हम लेफ्ट साइड में ले आते हैं तो ये प्लस फिफ्टीन हो जाएगा और ये सिक्स एक्स इधर पॉजिटिव है, इस तरफ जा करके नेगेटिव हो जाएगा। फिफ्टीन माइनस फोर करेंगे आपको मिल जाएगा इलेवन और फिर less than or equal to fourteen x. Twenty में सिक्स सब्सट्रैक्ट करेंगे मिल जाएगा फोर्टीन। इसे आप लिख सकते हैं fourteen x is greater than or equal to eleven. Solve करने पर आपको मिलेगा x is greater than or equal to eleven upon fourteen. तो इसे हम संख्या रेखा पर प्रदर्शित करें तो कुछ इस तरीके से बनेगा। तो x का ऐसा मान जो कि ग्यारह बटे चौदह के बराबर या उससे बड़ा है, तो यहाँ से आप हल समुच्चय लिख सकते हैं x belongs to closed interval. चूंकि यहाँ पर x is greater than or equal to कहा है, इस वजह से यहाँ पर लेफ्ट साइड पर आपको क्लोज्ड इंटरवल मिलेगा और राइट साइड पर आपको ओपन इंटरवल। तो इस तरीके से यह जो सेमी ओपन इंटरवल है यही इस दिए गए असमिका का हल है। अगला असमिका है five x minus three is less than three x plus one. इसे हमें हल करना है। पहला, यदि x एक वास्तविक संख्या है, दूसरा है x जब पूर्णांक संख्या है, और तीसरा है जब x एक प्राकृत संख्या है। तो चलिए इसे हल करते हैं। तो पहला कि five x minus three is less than three x plus one. पहले इसे हम सरल कर लेते हैं और फिर आगे स्थितियों को हल करेंगे। तो थ्री एक्स को हम लेफ्ट साइड पर ले आते हैं, five x minus three x और ये लेस देन का साइन वन प्लस थ्री, ये थ्री इधर जा करके प्लस साइन में ऐड हो जाएगा। आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा two x is less than four. Solve करने पर आपको मिलेगा x is less than four upon two that is two. तो ये हमें हल मिल चुका है। इसे संख्या रेखा पर प्रदर्शित करें तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो पहला कहा गया कि x एक वास्तविक संख्या है, अर्थात x belongs to R, तब x जो होगा यह ओपन इंटरवल, तब x जो होगा ये माइनस इन्फिनिटी और टू ओपन इंटरवल इसमें शामिल होगा, या फिर यह इस स्थिति के लिए यह हल समुच्चय होगा। चूंकि कहा गया है कि वास्तविक संख्याएं, तो वास्तविक संख्याएं जो ओपन इंटरवल के रूप में होगी, तो इस तरीके से हमें x belongs to minus infinity to open interval हमें मिलेगा। दूसरा कहा गया कि x एक पूर्णांक है, अर्थात x belongs to z पूर्णांक संख्या का समुच्चय, तब हमें जो x का मान मिलेगा यह दो से छोटा होना चाहिए, तो इससे हमें मिल जाएगा x का मान पूर्णांक एक, शून्य, ऋण एक, ऋण दो, ऋण तीन, ऋण चार, इस तरीके से आगे भी हमें संख्याएं मिलेंगी। और अंत प्रश्न में पूछा गया है कि x जब एक प्राकृत संख्या हो, अर्थात x belongs to n हो, तब इसका हल क्या होगा। X is less than two है और x एक प्राकृत संख्या है। प्राकृत संख्या अर्थात गिनने के लिए उपयोग में की जाने वाली संख्याएं, वहां पर शून्य शामिल नहीं होता और गिनती में ऋणात्मक संख्या भी शामिल नहीं होता। तो बच गया जो संख्या है वह है एक, तो इसका जो हल होगा x equal to one होगा। तो इस प्रकार इसका हम हल समुच्चय यदि लिखने कहा जाए तो यह एकल सदस्य है, तो इसे आप लिखेंगे इस तरीके से सर्पाकार कोष्टक के अंतर्गत एक। अगला प्रश्न है two x minus three upon four plus nine is greater than or equal to three plus four x upon three. तो हम हल कर रहे हैं two x minus three upon four plus nine is greater than or equal to three plus four x upon three. तो चर राशि से युक्त पद एक तरफ और अचर राशि वाले जो पद हैं वो एक तरफ, तो ये two x minus three upon four और फिर इस पद को हम लेफ्ट साइड में ले आते हैं, four x upon three left side पे आ चुका है। अब greater than or equal to का साइन और फिर थ्री माइनस नाइन, इसे सॉल्व करने के लिए इसका हम एलसीएम या लघुत्तम समापवर्त्य निकालेंगे तो आ जाएगा बारह, और बारह को चार से भाग देंगे आएगा तीन, और तीन को इससे गुणा करेंगे तो मिल जाएगा छः एक्स ऋण नौ, और बारह को तीन से भाग देंगे आएगा चार, और चार को चार एक्स से गुणा करेंगे मिल जाएगा सोलह एक्स, और ये greater than or equal to minus six.
ऋण छः। आगे सरल करने पर आपको मिलेगा ये सिक्स एक्स और माइनस सिक्सटीन एक्स, ये माइनस टेन एक्स और ये माइनस नाइन। पक्षांतर कर देंगे, ये जो ट्वेल्व है इधर गुणा होकर के माइनस सेवेंटी टू मिल जाएगा। आगे सरल करेंगे तो मिलेगा minus ten x is greater than or equal to minus seventy two plus nine. आगे आपको मिल जाएगा minus ten x is greater than or equal to minus sixty three. दोनों तरफ यदि आप ऋण चिन्ह को विलोपित कर दें तो चिन्ह में परिवर्तन आ जाएगा, ये greater than or equal to है, यह less than or equal to में परिवर्तित हो जाएगा और आप लिख पाएंगे ten x is less than or equal to sixty three. या फिर इसे आप सरल करें तो लिख पाएंगे x is less than or equal to sixty three upon ten. तो ये लगभग सिक्स पॉइंट थ्री मिल जाएगा हमें। तो इसका मतलब यह कि x का मान सिक्स पॉइंट थ्री के बराबर और उससे छोटा है। तो यदि इसे हम संख्या रेखा में निरूपित करें तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। और इसका हल समुच्चय लिखने कहा जाए तो वे सारी संख्याएं जो कि 6.3 या फिर तिरसठ दशमलव दस से छोटी है, ये माइनस इन्फिनिटी ये लेफ्ट साइड में ओपन है और राइट साइड में क्लोज्ड इंटरवल 63 अपॉन टेन, यही इसका हल है। अगला प्रश्न one upon x minus two is less than zero. One upon x minus two is less than zero, अर्थात लेफ्ट साइड में जो संख्या दिख रही है यह ऋणात्मक संख्या है। तो इससे हमें मिल जाएगा x minus two is less than zero. चलिए ये क्यों हो रहा है इसे समझते हैं। A upon b is less than zero, यदि a बटे b ऋणात्मक संख्या है और a जो है यह धनात्मक संख्या है, पूरा जो अनुपात है यह ऋणात्मक है लेकिन a धनात्मक है तो b तो ऋणात्मक होगा। तो इस तरीके से यहां से आपको रिजल्ट मिल रहा है कि b का मान ऋणात्मक होगा। तो इस तरीके से हमने इसको सरल करके लिख लिया x minus two is less than zero, solve करने पर मिलेगा x is less than two. इसका मतलब यह कि x वह सब मान ग्रहण कर सकता है जो दो से छोटा हो। तो इसका जो हल समुच्चय हमें मिलेगा इसे हम लिखेंगे x belongs to open interval minus infinity और टू, और यही इस दिए गए असमिका का हल है। अगला प्रश्न x plus one upon x plus two is greater than or equal to one, इसे हमें हल करना है। X plus one upon x plus two is greater than or equal to one. इस प्रकार के कोई भी प्रश्न मिले सारे पदों को लेफ्ट साइड पर ले आइए तो आपको मिल जाएगा x plus one upon x plus two.
Minus one is greater than or equal to zero. इसे जब आप सरल करेंगे तो आपको मिल जाएगा x plus one minus x minus two upon x plus two और ये greater than or equal to zero है। ये प्लस एक्स और माइनस एक्स कैंसिल हो जाएगा, वन माइनस टू करेंगे आपको मिल जाएगा minus one upon x plus two और ये greater than or equal to zero. आगे सरल करने पर आपको मिलेगा x plus two is less than zero. देखिए minus one upon x plus two is greater than or equal to zero है, अर्थात यह संख्या जो है धनात्मक है। अब ऊपर ऋणात्मक संख्या है तो नीचे जो हर होगा यह भी ऋणात्मक होगा, तभी यह पूरा अनुपात धनात्मक होगा। तो इस तरीके से इसका कंक्लूजन हम लिख सकते हैं x plus two is less than zero. Solve करने पर आपको मिलेगा x is less than minus two, अर्थात वह सभी संख्याएं जो माइनस टू से छोटी हैं। तो इसका जो हमें हल मिलेगा इसे हम लिखेंगे x belongs to minus infinity minus two, यह ओपन इंटरवल है। ग्राफ में या संख्या रेखा में इसे दिखाएं तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा।